तो भाई लोग कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप लोग सभी स्वस्त और खुशाहा लोंगे आज मैं आप लोगों को 5 ऐसे क्लासिक हॉलिवोड फिल्मों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो 90's में आए ऐसी फिल्मे हैं जिन्होंने एक्शन के मायने बदल कर रख दिये अगर आपको एक्शन मोविज देखना पसंद है और आपने इन मोविज को नहीं देखा तो फिर आपने क्या देखा और अगर आपको action movies देखना ना भी पसंदो फिर भी आपको ये पांचो फिल्म में जरूर पसंद आएंगी और हाँ इसी तरह की और भी वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके प्यार से ही मुझे आगे बढ़ते रहने का होसला मिलता है तो फिर चलिए बिना किसी देरी के सीधे सुरू करते हैं पांचवे नमबर पर हमारी लिष्ट में है Hard Target Hard Target एक स्टैलिस एक्षन से भरपूर फिल्म है जिसे होंग कोंग के डियाक्टर जॉन वो ने डियाक्ट किया था या उनकी पहली यूएस बेस्ट फिल्म थी या एक बहुत ही इंज्वाइबल फिल्म है अगर आप इसे बहुत ही यादा सीरियसली नहीं लेते हैं तो जैसा कि इसमें Gene Claude Van Damme है तो आपको इसमें बहुतरीन एक्षन देखने को मिलते हैं अगर इस फिल्म के कहानी की बात की जाये नतासा वैंडर अपने पिता की तलाश में न्यू औरलेंस आती है जो कि लापता हो चुके हैं ऐसा करने के दोरान वह एक चांस नाम के बहुत ही hard man से मिलती है जो कि उसे उसके पिता की तलाश करने में मदद करता है बेसिकली इस फिल्म की कहाने इसी के इर्दगिर्द गूमती है और इस दोरान आपको बहुत ही बेहतरीन action sequences देखने को मिलते हैं इसे देखना काफी मैदार रहता है और इसे आपको एक बार तो जरूर देखना चाहिए आप इसे बहुत enjoy करने वाले हैं चाओते नंबर पर है speed हलांकि इस फिल्म को आये हुए दो दश्कों से ज़्यादा हो चुके हैं लेकिन अभी भी यह एक strong action वाली एक gripping adventure movie है किसी भी action फैन को इसे एक बार तो जरूर देखना चाहिए अगर इस फिल्म के कहानी की बात करें तो एक young police officer जिसका केदार निभाया है केनो रीप्स ने उन्हें एक city bus को 50 km पर ती घंटा की रफ्तार से हमेशा उपर रखना है ताकि बस में एक बहुत बड़े bumpy sport को होने से रोका जा सके बेसिकली इस फिल्म की कहानी इतनी सी है पर इस फिल्म की एक खास बात जो मुझे लगी कि इसकी कहानी बहुत सिंपल है पर उसे बहुत ही cleverly लिखा गया है जिसे देखते वक्त आप एक सेकेंड के लिए भी अपना ध्यान टीवी स्क्रीन से नहीं हटा पाते यह एक non-stop action से भरपूर एक action thriller movie है जिसे आपको जरूर ही देखना चाहिए आप इसे बहुत पसंद करेंगा तो अब आगे बढ़ते हैं अपने top 3 की ओर अगर आपने यहां तक वीडियो को देख लिया और अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो फ्लीज पहले वीडियो को लाइक करतें और वो लाल वाला subscribe बटन जरूर दवा दें हमारे लिश्ट में तीसरे नंबर पर है The Fugitive The Fugitive एक ऐसी फिल्म है अगर आप action movies के फैन नहीं भी हैं फिर भी यह फिल्म आपको बहुत पसंद आएगी इस बात की गारंटी तो मैं ले सकता हूँ यह एक ऐसी फिल्म है जो आपको हर मैने में इंटर्टेन करती है अगर इस फिल्म के कहानी की बात करे तो सिकागो के जा अगर आपने यह फिल्म के बारे में आप अपनी राह में कॉमेंट सक्षन में जरूर बताएं दूसरे नंबर पर है टर्मिनेटर 2 जजमिंट डे अगर हम बेश्ट एक्षन मूवी की बात कर रहे हूं और उसमें टर्मिनेटर 2 का नाम ना लिया जाए तो यह बेसक नाइन साफी होगी यह फिल्म जेम्स केमरून के केरियर की सबसे बहतरीन फिल्म है और यह अब तक की वन अप दे ग्रेटिस्ट एक्षन मूवी है इस फिल्म को हम एक्षन और साइंस फिक्षन जोनर का एक मास्टर पीस कह सकते हैं इस फिल्म के बारे में कुछ बुरा कहाई नहीं जा सकता और यह हर तरीके से अपने पहले पार्ट से बहतर है इस फिल्म के कहानी के बारे में शायद ही मुझे आपको कुछ बताने की जरूरत हो अगर आप कोई ऐसी फिल्म देखना चाहते हैं जिसमें एक्षन और साइंस फिक्षन का एक बेहतरीन कॉंबिनेशन हो और आपने अभी तक यह मुवी नहीं देखी तो सबसे पहले इसे जाकर देखें मेरी बात मानी आप इसके हर एक पार्ट को एक के बाद एक डेख डालेंगे और अगर आपने यह फिल्म देख लिए तो हमें अपनी राय कॉमेंट सेक्षन में जरूर ही बताएं और हमारे लिष्ट में पहले नंबर पर है दे मैट्रिक्स दे मैट्रिक्स एक ऐसी फिल्म है जो कभी पुरानी नहीं हो सकती चाहे हम 2030 में चले जाएं या 2050 में यह 90's में आई एक ऐसी फिल्म थी जिसने science fiction फिल्मों के लिए एक revolution ला दी अगर इस फिल्म के कहानी की बात करें तो Thomas A. Anderson एक दोरी जिन्दगी जिने वाल आदमी है जो कि दिन में एक average computer programmer है पर रात में वह है एक hacker जिसे नियो के नाम से जाना जाता है नियो ने हमेशा उनकी reality पर सवाल उठाया है पर जब उसे सचाई का पता लगता है तो वह उसके imagination से कहीं आगे है यह एक incredible और highly influential फिल्म है भले है इस फिल्म के आगे की दो पाट उतने अच्छे ना हो पर जब आप इस फिल्म को देखते हैं तो आपको यह ऐसास भी नहीं होता कि यह फिल्म उने 1999 में बनाई गई थी Terminator 2 की तरह यह फिल्म भी action और science fiction का एक बहतरीन combination है जिसे अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आपको इसे एक बार तो जरूरी देखना चाहिए यह मेरी तरफ से आपके लिए एक highly recommended movie है जिसे आप जरूरी देख सकते हैं तो यहीं पर समाप्त करते हैं हमारी आज की वीडियो आपकी इन फिल्मों के बारे में क्या रहा है या आप मेरी लिष्ट से सहमत है या नहीं या आप इसमें और कौन सी movie देखना चाहते थे हमें comment section में जरूर बताएं वीडियो को like और channel को तो subscribe जरूरी करें फिर मिलेंगे किसी और topic के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत